Hello everyone, welcome to Saroj Mishra's YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। बहुत ही अच्छी नोटिफिकेशन रिलीज़ हुई है। PhD करना चाहते हैं आप अगर PhD या फिर एमफिल एडमिशन्स के लिए बहुत अच्छी नोटिफिकेशन रिलीज़ हुई है। GOVT UNIVERSITY है, मोस्ट रेप्यूटेड GOVT UNIVERSITY भी आप बुला सकते हैं। यहाँ पर दोनों टाइप के कैंडिडेट एलिजिबल होंगे एप्लीकेशन डालने के, के लिए। आपके पास अगर ओनली पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री है, मास्टर्स डिग्री है कंसर्न सब्जेक्ट में, तो भी आप यहाँ पे एडमिशन ले सकते हैं टेस्ट के थ्रू, रिटन टेस्ट के थ्रू। और अगर आपके पास नेट क्वालिफाइड है तो एग्जामिनेशन दिए बिना, रिटन टेस्ट के बिना, विदाउट रिटन टेस्ट आप डायरेक्टली एडमिशन के लिए फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो दोनों ही स्कीम है और फेलोशिप भी अवेलेबल है यहाँ पर, और सभी सब्जेक्ट, बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं पूरी डिटेल्स के लिए। एंड तक अगर आप वीडियो को देखेंगे तो आपको सारी डिटेल्स समझ में आएंगी, जैसे कि क्या-क्या सब्जेक्ट्स हैं और लास्ट डेट क्या होने वाली है, कहाँ से नोटिफिकेशन रिलीज़ हुई है, फेलोशिप एटसेट्रा। सब्जेक्ट कुछ इस तरीके से आर्ट्स में आप देख सकते हैं स्क्रीन पर काफ़ी लंबी लिस्ट है। जैसा मैंने आपको लिखा कि ये सभी विषय, तो हो सकता है कुछ सब्जेक्ट्स मिस हो गए हों, लेकिन इतने सारे सब्जेक्ट्स इनको पढ़कर बताना मुश्किल है। आप स्क्रीन पर देखें, मैं थोड़ी स्क्रीन बड़ी कर देती हूँ। आर्ट्स में है इतने सारे सब्जेक्ट्स। इसके बाद फिर कॉमर्स में LAW, संस्कृत विद्या, धर्म विज्ञान, सोशल साइंस में science, medicine, Ayurveda, dental science, education. तो ये सारे सब्जेक्ट्स काफ़ी स्क्रीन पर आपको नज़र आ रहे होंगे। इसके अलावा तो सबसे पहले आपको बात कर लेते हैं कि कहाँ से ये नोटिफिकेशन रिलीज़ हुई है और उसके बाद वन बाय वन हम डिटेल्स कवर करेंगे। दो पार्ट में डिवाइड किया है। रिटन टेस्ट के बिना जो एडमिशन ले सकते हैं तो उसके लिए क्या-क्या सब्जेक्ट्स हैं, और जो रिटन टेस्ट के थ्रू जाना चाहते हैं तो उनके लिए क्या-क्या सब्जेक्ट्स हैं PhD के लिए। तो वो सारी डिटेल हम कवर करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं कि नोटिफिकेशन कहाँ से रिलीज़ की गई है। बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी से। काफ़ी वेबसाइट पर आ चुके हैं, पहले ही आ चुकी है, लेकिन यूट्यूब वीडियोस पर क्या होते हैं कि आप कमेंट सेक्शन में कुछ पूछ भी सकते हैं, काफ़ी लोग उसको पढ़ते हैं, रिप्लाई भी आती है, और जो यूट्यूबर होता है उसे वो अपने तरीके से एक्सप्लेन करने की काफ़ी सारे पॉइंट्स को कोशिश भी करते हैं। आपकी कुछ क्वेरी होती है तो वो भी शॉर्ट आउट करने की कमेंट सेक्शन में हम कोशिश करते हैं। तो यूट्यूब पर देखने से आपको बेनिफिट ये होता है कि कई तरीके की एडवांटेज सुनकर आप समझ लेते हैं कई चीज़ों को, बहुत सारी चीज़ों में क्लैरिटी आ जाती है। कई बार पढ़ने से कन्फ्यूज़न होती है और किसी और ने एक्सप्लेन कर दिया तो वो क्लियर होने लगती है चीज़ें। तो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के बारे में सबसे पहले हम जान लेते हैं। ये वाराणसी उत्तर प्रदेश में है, कॉलेजिएट सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, बहुत ही रेप्यूटेड यूनिवर्सिटी है। काफ़ी सारे सब्जेक्ट्स में ये PhD ऑफर कर रही होती है। तो रेट एग्जामिनेशन बुलाते हैं, जो एंट्रेंस टेस्ट के थ्रू एडमिशन लेना चाहते हैं वो, वो उस एग्जामिनेशन को आर ई टी रेट बुलाया जा रहा है। तो दोनों स्कीम अवेलेबल है, with and without written test.
तीन पार्ट में एक्चुअली डिवाइड किया है। सबसे पहला पार्ट है टेबल वन ए में आप देखेंगे PhD scholar will be enrolled in the university through RET and RET exempted. तो रेट के through and RET exempted candidate दोनों ही इन सभी विषयों में एप्लीकेशन डाल सकेंगे। तो आर्ट्स में Bengali, French, Marathi, Tamil, Telugu, physical education, Hindi, statistics, home science, प्रयोजन मूलक Hindi, mathematics, commerce, law, human rights, duties, education, Shukla Yajurveda, Krishna Yajurveda, Rigveda, व्याकरण, धर्मशास्त्र, जैन दर्शन, बुद्ध दर्शन, वेदांत, पुराण, पुराणेतिहास, ज्योतिष गणित, ज्योतिष फलित, न्याय, वैश-, Vaisheshika, peace research, economics, physics, chemistry, geology, computer science, geophysics, home science, statistics, mathematics. ये सारे सब्जेक्ट जो है इसमें दोनों कैटेगरी के कैंडिडेट एप्लीकेशन डाल सकते हैं। या तो आप रेट के थ्रू जाना चाहते हैं या फिर आप रेट एग्जाम्प्टेड है। किनको रेट एग्जाम्प्टेड किया जाएगा वो भी यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। फेलोशिप किन के लिए है वो भी हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। इसके बाद फिर और भी है मेडिसिन में anatomy, biophysics, cardiology, cardiothoracic surgery, dermatology and venereology, forensic medicine, gastro gastroenterology, nephrology medicine में। और इसके बाद मेडिसिन के बाद हाँ, मेडिसिन में और भी बहुत सारे हैं तो मेडिसिन वाले कैंडिडेट देख लें। आयुर्वेदा में बहुत सारे हैं, डेंटल साइंस है और एजुकेशन में। ये जो ऊपर में हमने पॉइंट टेन तक डिस्कस किए, इसमें रेट के थ्रू भी हो जा सकते हैं, रेट एग्जाम्प्टेड कैंडिडेट भी। नीचे अब टेबल वन बी में दिया है जो कि ओनली रेट के थ्रू इसमें होगा आपका। तो ये Chinese, retail and logistic management, hospitality and tourism management, political science, neurosurgery, psychiatry, Samaveda, Mimamsa. तो ये जो इतने सारे हैं वन टू थ्री फोर, इसमें अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं इनमें से किसी में तो आपको रेट देना ही होगा, रेट एग्जाम के थ्रू ही आप जा सकते हैं। नीचे और टेबल वन सी में भी कुछ कवर किया गया है, ये है कि जो रेट एग्जाम्प्टेड है तो रेट एग्जाम्प्टेड कैटेगरी के कैंडिडेट्स ये one two three four table one C में ये जो सब्जेक्ट सब नीचे आपको दिख रहे हैं, जो रेट एग्जाम्प्टेड कैटेगरी के कैंडिडेट्स हैं वो डायरेक्टली एडमिशन के लिए इन सभी सब्जेक्ट में एप्लीकेशन डाल सकेंगे। तो जिसमें काफ़ी सारा आपको नज़र आ रहा है, पेज नंबर ट्वेल्व थर्टीन आप चेक कर लें। तो तीन कैटेगरी मैंने आपको बताया, एक ऊपर वन ए में रेट एग्जाम्प्ट हो या रेट के थ्रू दोनों ही उन सब्जेक्ट्स में डाल सकते हैं एप्लीकेशन। वन बी में सिर्फ रेट जो एग्जाम देंगे वो, और ये है रेट एग्जाम्प्टेड वालों के लिए ये सारे सब्जेक्ट्स। तो अब जान लेते हैं हम कि रेट के लिए कौन-कौन एग्जाम्प्ट होने वाले हैं। In which no admission in PhD will be done. तो कुछ ऐसे भी सब्जेक्ट्स हैं जिनमें कि PhD नहीं, 2021-22 सेशन लिखा जा रहा है, बट ये एक्चुअली करंट सेशन के लिए 2022 सेशन के लिए है।
फेलोशिप के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो पेज नंबर 47 आप विजिट कर लें। यहाँ पे all the eligible internal full time research scholar admitted through RET not getting any financial assistance for any funding agency may be provided fellowship for his or her full residential period. तो थ्री इयर्स की जो PhD होती है उसके लिए जो रेट के थ्रू कैंडिडेट्स आएंगे, एलिजिबल होंगे, और उनको मिलेगी फाइनेंशियल असिस्टेंस। और कंडीशन ये रहेगी कि कहीं और से कोई भी फाइनेंशियल असिस्टेंस मीन्स, जैसे आप जेआरएफ वगैरह से ले रहे होंगे तो फिर उनको नहीं दी जाएगी यहाँ पर, तो उनको दी जाएगी जिनको दूसरी और कोई फाइनेंशियल असिस्टेंस कि, किसी दूसरे ऑर्गेनाइजेशन से नहीं मिल रही है। और तो ये पेज 47 पर आप फेलोशिप चेक कर सकते हैं। मीन्स फेलोशिप अवेलेबल है, जिन्होंने नेट गेट नहीं किया है उनके लिए भी है, और जेआरएफ नहीं है उनके लिए भी है। और जेआरएफ रहेगी तो आप जेआरएफ से क्लेम कर सकेंगे। अगर जेआरएफ नहीं है, नॉर्मल नेट गेट भी नहीं है, या नेट गेट है लेकिन जेआरएफ नहीं है, तो भी आपको मिलेगी यहाँ पर फेलोशिप, लेकिन रेट के थ्रू आपको जाना होगा। इंपॉर्टेंट डेट्स अगर आप चेक करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको ऊपर में पेज नंबर 39 नज़र आएगा, इस पर आप चेक कर लें। अवेलेबिलिटी ऑफ ऑनलाइन फॉर्म 20 जनवरी 2022 से ऑनलाइन फॉर्म अवेलेबल है। Last date of online application is 15 February 2022, 15 फरवरी तक है। और एंट्रेंस टेस्ट की डेट भी दी गई है। रेट एग्जामिनेशन एमफिल या इंटीग्रेटेड एमफिल के लिए 16 मार्च को एग्जामिनेशन होने वाली है। डाउनलोड कर सकते हैं एडमिट कार्ड नाइन्थ मार्च को। तो ये डेट अच्छी तरीके से दे दिए गए। यहाँ पर मुझे ऊपर नज़र आ रही है पेज नंबर 39, नीचे अगर आप देखेंगे तो कुछ थोड़ा एक वन पेज का डिफरेंस रहे। तो ये पेज नंबर 39 ही है। पेज नंबर 39 पर आप इंपॉर्टेंट डेट्स चेक कर सकते हैं। तो मिनिमम एसेंशियल क्वालिफिकेशन अगर आप चेक करना चाहते हैं तो सब्जेक्ट वाइज सबके लिए थोड़ा थोड़ा अलग दिया हुआ है, लेकिन बेसिकली मास्टर्स डिग्री है कंसर्न सब्जेक्ट में, या फिर एलाइड सब्जेक्ट की लिस्ट दी हुई है ऊपर, आप चेक कर सकते हैं। अगर कंसर्न सब्जेक्ट में मास्टर्स डिग्री है तो, या फिर master degree in any one of the allied subject, तो आप एप्लीकेशन यहाँ पर डाल सकेंगे। A candidate shall be required to have passed the qualifying examination securing the minimum percentage of marks at the filling of online application of RET or RET exempted 2021 and a minimum of 50% marks in academic record. तो आपके जो मास्टर्स डिग्री है वो कंप्लीट होनी चाहिए, या फिर एलाइड सब्जेक्ट में भी इस तरीके से आप यहाँ पर, और क्वालिफाइंग मार्क्स रहे एटलीस्ट 55% इन एग्रीगेट और इक्विवेलेंट इन क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन। सभी सब्जेक्ट के लिए थोड़ा थोड़ा चेंज है तो वो आप चेक कर सकते हैं। बेसिकली मास्टर्स डिग्री होनी चाहिए, मेडिसिन वगैरह के लिए थोड़ा चेंज है बट उसमें भी मास्टर डिग्री ही मांगी जा रही है। Qualifying marks at least 55% marks होना चाहिए। रेट एग्जेम्प्टेड कौन रहेंगे वो देख लेते हैं। जो रेट एग्जेम्प्टेड कैटेगरी है जिसमें कि आपको एडमिशन के लिए फॉर्म तो फिल करनी होगी बट एग्जाम में अपीयर नहीं होना होगा, रेट से एग्जेम्प्ट है तो वो कौन कौन से कैंडिडेट है।
This is applicable only for admission to various PhD program and integrated MPhil PhD program. तो इसमें क्या क्या है, एक candidate who is qualified in national level test such as NET, JRF, NET lecturership भी अगर किया है विदाउट फेलोशिप, या फिर गेट क्वालिफाई किया, या फिर स्लेट किया है एक्रेडिटेड बाय यूजीसी सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट, तो इन केसेस में आप जो है एग्जाम्प्टेड रहेंगे। तो बेसिकली नेट जेआरएफ है या फिर सीएसआईआर नेट है, नॉर्मल लेक्चररशिप नेट किया हुआ है आपने, या फिर गेट क्वालिफाई की हुई है, या फिर स्लेट भी क्वालिफाई की है, तो आप रेट एग्जाम्प्टेड कैटेगरी में एप्लीकेशन फिल कर सकते हैं। लास्ट पॉइंट आपका डिस्कस करें कि एंट्रेंस टेस्ट कैसे कहाँ कहाँ पे होगी। तो एंट्रेंस टेस्ट के लिए बहुत सारे सिटीज़ में अरेंजमेंट की गई है, ऑल ओवर इंडिया लेवल पर एग्जामिनेशन हो रही है। तो ये आप देखिए 33 यहाँ पर पूरे, और इसमें हर स्टेट में बहुत सारी सिटीज़ मेंशन की गई हैं। तो मीन्स आपको प्रॉब्लम नहीं होंगी, आपके जो भी नियरेस्ट लोकेशन है वहाँ पर जाकर आप एक एग्ज़ाम दे सकेंगे। ऐसा नहीं है कि सिर्फ उत्तर प्रदेश में ही होगी, सभी देश में, सभी स्टेट्स में कंडक्ट कराए जा रहे हैं, किस कुछ खास खास सेंटर्स पे एग्जामिनेशन means all over India level पर हो रही है। हो सकता है कुछ एक दो मिस हो गए हो तो वो मैंने ध्यान नहीं दिया ना, most of the states cover किए गए हैं। ये पेज है, इसकी लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर देती हूँ। यहाँ पर एडमिशन 2021 लिखा हुआ है, बट ये एक्चुअली 2022 के लिए है। तो यहाँ पर आप सारी डिटेल्स चेक कर सकते हैं। और guideline for filling up online application, यहाँ पर गाइडलाइंस है। न्यू यूज़र हैं तो आप रजिस्टर करने के लिए पहले साइन इन वगैरह करने के लिए रजिस्टर कर लें और उसके बाद बाकी की प्रोसेस आप यहाँ से कर सकते हैं। इसके लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर देती हूँ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स को नीचे तक स्क्रॉल डाउन करें।